घूंघट से लेकर गोल्ड मेडलिस्ट तक का सफ़र बहुत बहुत पेनफुल रहा है। गोल्ड मेडल जीतने के बाद जितनी खुशी मिली है ना, उस दुख को कम कर देती है। पाँच क्लास तक पढ़ी हूँ, स्टडी अच्छी नहीं थी, खेतों में काम किया है, मजदूरी की है और लोगों के घरों में बर्तन मांजे हैं। कहते हैं पापी पेट सब कुछ करवा देता है। मेरे पापा तो ऐसे एकदम से बिखर ही गए थे, मेरे को देखते ही रोने लग गए थे। कार कहीं ना कहीं जातिवाद तो करती है।
आज हम बात करते हैं ऐसी बेटी की जिसकी शादी महज आठ साल की उम्र में हो गई थी, जिसने सोचा भी नहीं था कि मैं कभी बॉडी बिल्डर भी बनूंगी, जिसने राजस्थान का नाम भारत ही नहीं बल्कि अंतर्राष्ट्रीय लेवल तक किया, जिसकी महज आठ साल में वो शादी हो गई, उसने कभी सोचा नहीं कि मैं बॉडी बिल्डर भी बनूंगी, भारत का नाम, राजस्थान का नाम अंतर्राष्ट्रीय लेवल तक लेके जाऊंगी, बॉडी बिल्डर बनूंगी। आइए आज हम जानते हैं उनकी कहानी, उनकी जुबानी। आज हमें बताएं, हमारे जो दर्शक है वो जानना चाहते हैं कि आपका घूंघट से, मतलब जिसकी आपकी शादी आठ साल की उम्र में हो गई थी, वहाँ से लेकर और जो गोल्ड मेडल आपने जीता है वहाँ तक का सफ़र कैसा रहा आपका?
घूंघट से लेकर गोल्ड मेडलिस्ट तक का सफ़र बहुत बहुत पेनफुल रहा है। मेहनत से नहीं कह सकते, क्योंकि मेहनती तो मुझे आज भी मुझसे घंटों काम करवा लो मैं कर सकती हूँ, पर जो लोगों के ताने हैं, जो समाज के द्वारा जो मुझे मिला है, उसको लेकर तो ज़िंदगी भर दुख रहेगा ही। और गोल्ड मेडल जीतने के बाद जितनी खुशी मिली है ना, उस दुख को कम कर देती है। तो पेन तो देखो, बाल विवाह सर्वाइवर हूँ, बहुत कम एज में माँ बन गई थी। उसके बाद पाँच क्लास तक पढ़ी हूँ, स्टडी अच्छी नहीं थी, खेतों में काम किया है, मजदूरी की है। ऐसा कौन सा काम है जो प्रिया ने नहीं किया और लोगों के घरों में बर्तन मांजे हैं। देखो मेरे नाखून देखो, ये वाला नाखून देखो, ये वाला देखो, ये देखो, महिलाओं के नाखून कितने सुंदर होते हैं, मेरे किसी भी एंगल से सुंदर दिख रहे हैं नहीं, ये सब मेहनत का नतीजा है। इसीलिए इस पे नेल पेंट सुंदर नहीं लगता। <laughs> तो मेरे को शौक़ भी नहीं है इन चीज़ों का, तो इस वजह से बहुत मेहनत मजदूरी करने के बाद ऐसा लगा कि यार ये तो सही नहीं हो रहा। तो इसकी वजह से पर्सनालिटी और हाइट को देखते हुए जिम में ट्रेनर बनी। गेम तो मुझे शुरू से पसंद थे और ट्रेनर होने के नाते आप अपने फील्ड में बेहतर क्या कर सकते हो।
तो जिम में ट्रेनर कैसे, आप जिम में ट्रेनर कैसे बने, कैसा मतलब जिम में आपका जाना हुआ, क्या कारण रहा ऐसा?
जाना नहीं हुआ, देखो कहते हैं पापी पेट सब कुछ करवा देता है। तो मैं जो भी करना चाहती थी, घरों में बर्तन वगैरह ये सब नहीं मारना चाहती थी, मजदूरी भी नहीं करना चाहती थी। इसके नाते किसी ने ऐसे बोला कि हाइट और पर्सनालिटी को देखते हुए तू पहलवान लगती है, तो तू एक बार जिम में ट्राई कर। तो मैंने कहा मेरे को तो कुछ आता ही नहीं। कहते तू सीख लेना।
इसको सीखने के लिए बाहर थोड़ी जाना पड़ेगा, जाना तो तेरे को जिम में ही पड़ेगा।
जिम में।
तो ये सोच के मैं जिम में चली गई, ये बोलने की जॉब करनी है, तो उन्होंने बोला बिल्कुल करो। बहुत जगह इंटरव्यू दिए, कोई तीन हज़ार, कोई दो हज़ार, कोई पाँच हज़ार, कोई छः हज़ार दे ही रहा था। उस वजह से मैं छः हज़ार में या पाँच हज़ार में सेटिस्फाई नहीं थी। और किसी ने बोला ब्रांड में ट्राई करो, ब्रांड में देने गई तो मेरे हाइट और पर्सनैलिटी को देखते हुए उन्होंने मुझे रख दिया। तो मैंने उनसे बोल दिया कि मुझे फ़िटनेस का ए ही नहीं आता, तो उन्होंने उनका सब कुछ हम सिखाएंगे। अच्छे लोग थे और उन्होंने मुझे सिखाया भी और सिखाने के साथ साथ मुझे सैलरी भी दी। और इतना मतलब एक मौका मिलने की देरी थी, कैसा सोचा कि अगर अच्छा मौका मिले, अच्छा प्लेटफॉर्म मिले तो मैं अच्छा परफॉर्म करूं। और बस वो मौका मिला तो मैं उसको छोड़ना नहीं चाहती थी कि रिस्पेक्ट वाली नौकरी किस्मत से मिलती है। उस वजह से मैं उस फील्ड में जॉब करने लगी और ट्रेनर होने के नाते मैं बॉडी बिल्डिंग ही कर सकती थी, इसके अलावा कर नहीं सकती। पर मैंने सुना नहीं था कि महिलाएं बॉडी बिल्डर होती है। और वो तो मैंने दिल्ली जाके देखा, एक प्रोग्राम में गए थे, वहाँ पे महिलाएं बॉडी बिल्डर थी, तो वहाँ से इससे लगन हुई कि यार मुझे भी बॉडी बिल्डर बनना है।
तो जैसे आपने बॉडी बिल्डर का सफ़र तय किया, तो जैसे घर में बात हुई होगी आपकी कि मैं बॉडी बिल्डिंग करती हूँ, तो घर वालों का क्या रिएक्शन रहा, समाज का क्या रहा कि मतलब जो मतलब जिसकी आठ साल में शादी हो गई हो वो बॉडी बिल्डिंग की लाइन में जा रही है। और राजस्थान में उस समय तो जैसे आप राजस्थान की पहली बॉडी बिल्डिंग महिला रही हैं, तो उस टाइम तो ऐसा कोई कल्चर भी नहीं था, तो उस कल्चर से आप फिर बाद में कैसे इस इतना बड़ा सफ़र तय किया आपने?
देखो, घर वालों को तो, समाज वालों को तो बेचारों को पता भी नहीं था, झूठ क्यों बोलें कि समाज को पता था, पता भी नहीं था। और दूसरी चीज़ ये है कि देखो, घर वालों को तो मैंने बता दिया था कि अपने घर में डिस्कस कर लिया था कि ये बॉडी बिल्डिंग है, इससे बेहतर मेरे लिए कुछ नहीं हो सकता। या तो आप लाइफ टाइम, लाइफ टाइम क्या, एक एज तक, एक एज तक आप जिम में खड़े होके वन टू वन टू कर सकते हो, उसके बाद वन टू वन टू भी नहीं कर सकते, ट्रेनिंग भी नहीं दे सकते। उसके बाद आती है बात फ्यूचर की, फिर आप क्या करोगे? तो ये सोच के फिर मैंने इतना बड़ा डिसीजन लिया। पूछा घर वालों से, ये भी ये वाला कॉस्ट्यूम आप स्टेट में पहनते हैं, ये नेशनल पहनते हैं, ये इंटरनेशनल पहनते हैं। तो घर वालों ने भी ऐसे सोचा कि नेशनल जाती है बड़ी बात है, तो उन्होंने कहा करो जो मर्जी है करो। उनको पता नहीं था कि यहाँ तो पागलपन इतना सवार है, जुनून, तो इतनी छूट मिलनी थी। फिर मैं तो शुरू हो गई, फिर मैंने बॉडी बिल्डिंग में कदम रख लिया। मैं थ्री टाइम मिस राजस्थान हूँ और मैंने बहुत सारे नेशनल भी मेडल जीते हैं और स्टेट में भी जीते हैं। और दो साल पापा को वो कैंसर हो गया था, उस वजह से मैं बॉडी बिल्डिंग में नहीं जा पाई थी, क्योंकि ऐसा लगता था कि यार प्रिया बॉडी तो फिर बन जाएगी, बाप नहीं रहेगा तो क्या करेंगे।
नहीं रहेगा तो क्या करेंगे।
हाँ, तो ये सोच के पूरा ध्यान पूरा सब कुछ पापा पे लगा दिया था। पापा ठीक हो गए तो ऐसा सोचा था कि यार प्रिया तूने इतने सारे मेडल जीते हैं, पा, तेरे पापा को तो पता ही नहीं है वो तू है क्या, तो तू एक मेडल ला, क्या पता तेरे पापा और ज़्यादा ठीक है।
और ज़्यादा
तो ऐसे सोच के पापा से बड़ी हिम्मत करके कहा पापा मैं गेम खेलने जाऊँ। पापा को पता तो था छोरी गेम तो खेलती है, तो उनको पता नहीं था क्या गेम खेलती है।
क्या खेलते हैं?
तो ये सोच के मैं चली गई थी और फिर उसके बाद मैं गेम खेल के वापस आ गई। आ गई तो पापा को ने इतना सोचा नहीं था कि यार ये इतना बड़ा भी वो मुझे फ़ोन करके कह रहे हैं। मैंने कहा पापा मेरे को मेडल लग गया। तो मेरे पापा ऐसे कह रहे हैं अब आ जा। तो
नहीं, जो मेडल जीत गया तो कौन सा मेडल जीता था आपने? मिस राजस्थान जीता था, कौन सा जीता था आपने?
नहीं, मैं अभी जो बात कर रही हूँ मैं इंटरनेशनल की कर रही हूँ।
अच्छा, इंटरनेशनल।
मिस आज मिस राजस्थान वगैरह खेल खाल के बैठ गए, किसी पापा को तो पता ही नहीं है।
अच्छा।
और इंटरनेशनल खेला तब ऐसा सोचा कि पापा को फ़ोन किया कि पापा मेरे को इंटरनेशनल गोल्ड लग गया है, अब घर आ जा। <laughs> तब मैंने कहा पापा कोई गांव थोड़ी है जो घर आ जाए, बस ट्रेन पकड़ो राजो। तो तू कद आई, रोज़ फ़ोन करते आज तू कद आई, तू कद आई, तू कद आई।
हम्म।
तो मैं कहती पापा मैं आऊँगी। और मैं यहाँ से गई थी सोलह को, पंद्रह को, और पंद्रह को गई थी और अठारह को मेरे को मेडल लगा था।
अच्छा। अच्छा।
मेडल लगा तो बाईस को मैं वापस इंडिया आई थी। तब इतने दिन का ब्रेक हो गया तो मेरे पापा तो ऐसे एकदम से बिखर ही गए थे, मेरे को देखते ही रोने लग गए थे एयरपोर्ट पे। तो मैं मेरे पापा के आंखों में वो खुशी देख सकती थी कि मेरे पापा रो रहे थे।
जो आपने इतना नाम कमाया तो आपको कहीं ना कहीं आपको क्या लग रहा है कि सरकार ने पूरी वो सहायता की आपकी, जितना आपने राजस्थान के लिए किया, कहीं ना कहीं आपके मन में कुछ ऐसा है कि राजस्थान सरकार को कुछ करना चाहिए था?
राजस्थान सरकार ने कुछ भी नहीं किया, बाहर की सरकार ने बहुत कुछ किया। महाराष्ट्र की सरकार ने भी मेरे को सम्मानित किया है और लोगों ने भी सम्मान, दिल्ली में भी मुझे सम्मान मिला है और पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने सम्मान किया है। और मुझे इतना बड़ा अवार्ड मिला है जो बाल ठाकरे, लता मंगेशकर, आशा भोसले लेके आती है और पहली बार कोई स्पोर्ट्स पर्सन जाके उनको ये मेडल में ये अवार्ड मिला है, लाइफ टाइम अचीवर्स अवार्ड। मैं बहुत भाग्यशाली मानती हूँ और मेरे समाज ने मुझे बहुत प्यार दिया। जो मुझे समाज ने प्यार दिया है ना, वो किसी ने नहीं दिया। जनता ने मुझे इतना प्यार दिया है कि छः महीने से ट्रेंड में बनाए रखा है। अब मैं खुद हाथ जोड़ के निवेदन कर चुकी हूँ कि प्लीज़ अब मुझे थोड़ा तो काम करने दो, मैं फिर से मोटी हो गई हूँ, मुझे जिम जाना है।
अच्छा।
नहीं, फिर भी जनता का प्यार इतना मिला है। और राजस्थान सरकार से मुझे कोई गिला शिकवा नहीं है। करती तो और बहन बेटियाँ आती और अच्छा करती लोग, और नहीं करती तो ये इनकी सोच है कि ये बेटी को कितना बढ़ावा देते हैं और कितना नहीं देते हैं। दूसरी बात ये कह दूँगा, देखो जैसे लोग कहते हैं, अब तो मेरे माइंड में भी चीज़ें आती है, पहले नहीं आती थी, अब मेरे माइंड में आती है। लोग कहते हैं ना कि क्या पता दलित समझ के नहीं किया।
अच्छा।
तो आज मेरे मन में भी ये बात है कि सरकार कहीं ना कहीं जातिवाद तो करती है, जातिवाद नहीं करती तो शायद ये ऐसा होता नहीं।
जातिवाद।
पहले मेरे मन में नहीं था, खिलाड़ी हूँ, कर दिया कर दिया, नहीं कर दिया, नहीं कर दिया। और आप जब सब जनता पूछ रही है तो मुझे गिला शिकवा नहीं है, पर मन में एक जहन में एक बात तो है, एक बात हर खिलाड़ी को आएगी कि यार प्रिया तू जातिवाद का शिकार हुई है क्या, क्या सरकार ने तुझे इसलिए किया क्या जाति देख के? तो मैं यही कहूँगी कि हाँ हो सकता है जातिवाद देख के किया हो। रामनाथ कोविंद जी ने मुझे कोई कौन सा पैसा दिया था? उन्होंने एक प्लेटफॉर्म पे मुझे सोल उड़ाया, मुझे सम्मान दिया, वो बड़ी बात है।
सम्मान दिया,
मान्यवर मुख्यमंत्री जी भी ये कर सकते थे। पैसा किसने मांगा? मांगा है क्या किसी ने पैसा? एक मान्यवर मुख्यमंत्री जी का बयान था आज से कुछ साल पहले कि मैं राजस्थान को घूंघट प्रथा से बाहर निकालना चाहता हूँ, जिससे बेटियाँ आगे बढ़े, पढ़े लिखे, नाम रोशन करें।
बाहर निकालने।
तो मैं भी राजस्थान से हूँ, मैं वही बेटी हूँ घूंघट वाली जिसने इतने सालों पहले कर दिया।
कर दिया।
तो मुझे क्या मिला? कुछ मिला? भाई शुरुआत देखे तो मैं जिस समाज से आती हूँ ना, और मेरा स्ट्रगल देखो आप, बाल विवाह सर्वाइवर हूँ, इतना बड़ा स्ट्रगल है। एक छोटी एज में माँ बन गई, मेरे पापा ट्रक ड्राइवर ही तो है, गरीब खानदान से हूँ मैं। और आज मैंने राजस्थान की पहली महिला होने का टाइटल जीता है, इंटरनेशनल गोल्ड लाया हूँ। राजस्थान में तो बॉडी बिल्डर लड़के भी नहीं लाए, मैं तो एक महिला होके लाई हूँ।
महिलाओं के लिए
मैं राजस्थान का बॉडी बिल्डिंग में इंटरनेशनल गोल्ड पहला गोल्ड है। तो मेरे लिए तो प्राउड की बात है, सरकार के लिए प्राउड की बात नहीं होगी, मुझे उससे दुख भी नहीं है।
राजस्थान का।
मैं महिलाओं को समर्पित करती हूँ ये सब चीज़ें, और मैं सरकार करे नहीं, मेरे मायने मायने में सरकार हम लोग बनाते हैं, हमें सरकार थोड़ी बनाती है।
जैसे हमने किताबों में भी देखा, आपकी जीके की क्वेश्चंस आपके बारे में पूछ बताते हैं उसमें, और जैसे हमने सुना भी, तो आप बताना कि ये सही है या नहीं है। जैसे टीकाराम जूली जी ने आपको अपने विभाग का एक ब्रांड एम्बेसडर बनाया, तो उसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
अगर वो ब्रांड एम्बेसडर सिर्फ घोषणा ही किया, अगर मैं बनती तो अब तक पेपरों में नहीं आ जाती। ये तो इन्होंने एक तरह का खिलाड़ी का अपमान किया है, और इस तरह एक महिला खिलाड़ी का अपमान करना उनको नहीं पता कि कैसा होता है। और आपको मैंने भीख नहीं मांगी उनसे, ना सरकार से मांगी ना किसी और से भीख मांगी है कि मुझे दो। उन्होंने बनाया है तो उन्होंने सिर्फ घोषणा तक रख दिया, तो ये एक मजाक नहीं तो और क्या है, एक खिलाड़ी का मजाक ही है। तो बहुत ही गलत बात है इस तरह का। और सरकार, मुझे यहाँ की सरकार से भी मुझे कोई गिला शिकवा नहीं है। मैं ये चाहती हूँ एक सरकार एक खिलाड़ी का मजाक नहीं बनाए, और स्पेशली मैं जब महिला हूँ और बॉडी बिल्डर हूँ और अपने क्षेत्र में अपने राजस्थान का, अपने देश का नाम रोशन कर चुकी हूँ, इंटरनेशनल खिलाड़ी हूँ मैं। खिलाड़ी होने के नाते इस तरह का मजाक किसी घर में बैठे हुए इंसान को बुरा लगेगा लगेगा। मैं तो एक खिलाड़ी, मुझे सोचो कितना बुरा लगेगा। क्या मेरी आ, क्या गलती है कि मैं भारतीय हूँ? क्या मेरी ये गलती है कि मैं राजस्थान की बेटी हूँ? किस किस वजह को लेकर इन्होंने इतना बड़ा मजाक बनाया? या तो ये ना करते तो अच्छा था, और करें तो मुझे तो आप तो क्या, मुझे तो हर मीडिया वाला पूछता है। करंट जीके की बुक में मेरी फ़ोटो है और बच्चों को जो सिलेबस पढ़ाया जाता है उसमें करंट क्वेश्चन भी यही है, राजस्थान की ब्रांड समाज कल्याण विभाग के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? प्रिया सिंह। खुशी होती है, पर उससे बड़ा दुख ये होता है कि सब आके मुझे पूछते हैं कि तुझे क्या, तेरे साथ क्या औपचारिकता पूरी हुई? मेरे साथ कोई औपचारिकता पूरी नहीं हुई, मैं पहले जैसी थी वैसी आज
तो जैसे देखा जाए कि पूर्व राष्ट्रपति ने आपका इतना मतलब इस लेवल पे सम्मान किया और जहाँ से आप बिलोंग करते हैं राजस्थान से, और वहाँ पे आपको ब्रांड एम्बेसडर के नाम पे अभी तक सिर्फ औपचारिक तक घोषणा है, तो आपको क्या लगता है कि मतलब जो राष्ट्रपति के लेवल पे आपका सम्मान हुआ और यहाँ पे जहाँ पे जिस राजस्थान की आप बेटी हो के आप राजस्थान के लिए गोल्ड मेडल लेके आए हैं और आपका मतलब अभी तक सिर्फ औपचारिक घोषणा है, तो आपको क्या लगता है आने वाले चुनाव के समय आपको क्या ये घोषणा पूरी सही से की जाएगी या फिर ये घोषणा ही रह जाएगी?
हूँ। <laughs> दो महीने की सरकार अब क्या घोषणा पूरी करेगी, आप बताओ। ये तो एक ऐसे होता है ना कि भागते हुए जानवर के आगे टुकड़ा फेंकने वाली बात है। मुझे तो सात महीने हो गए गोल्ड जीते हुए और सात महीनों से ये घोषणाएं चल रही है, पूरी नहीं हुई, तो अब क्या पूरी होगी? मुझे तो नहीं है उम्मीद। और रामनाथ कोविंद जी ने मुझे सम्मान दिया है, बाहर बाहर की सरकार सम्मान दे रही है, हरियाणा की सरकार भी मुझे, अब अब मैं निकलूँगी ना, अब अब दिखूँगी। मुझे इतने सारे इनविटेशन है, आप सोच नहीं सकते। और सब बाहर की सरकारों के इनविटेशन, ऐसे नहीं है कि आम जनता के इनविटेशन, आम जनता के नहीं है, बाहर की सरकार मुझे बुला रही है। और अब मैं अब मैं निकलूँगी। किसी कारणवश मैं अभी इतने दिनों में घर में बैठी थी, उसका रीज़न ये था कि मुझे कुछ हेल्थ इश्यू हो गए थे, तो मेरे लिए वो ज़रूरी था। और तब से देखो और अब तक मेरे पास बाहर की सरकार के इनविटेशन आ रहे हैं और अब मैं निकलूँगी तो दिखूँगी, दिखूँगी तो जाहिर सी बात है कि मैं खुशकिस्मत हूँ कि मुझे बाहर की सरकार तो बुला रही है, बाहर की अदर स्टेट की सरकार तो मुझे सम्मानित कर रही है, तो भाग्यशाली तो हूँ मैं।
तो अगर अदर स्टेट की बात की जाए तो क्या इस हिसाब से हम माने कि आने वाले चुनाव के हिसाब से अदर स्टेट आपको एज ए प्रचार के लिए बुलाना चाह रही हैं, या फिर आप किसी पार्टी में वो आपको कहना चाह रहे हैं कि आप हमारी पार्टी में शामिल हो जाएं?
देखो, ये तो मैं किसी के बारे में क्या बोलूँगी, मैं यही कहना चाहूँगी कि मैं ना तो कोई पार्टी, वो सिर्फ मुझे कहते हैं आप एक बार आओ और मेरे मुझे सम्मान दे रही है, ये मेरे लिए बहुत बड़ी बात है। और मैं भी इस चीज़ के लिए मैं हमेशा गर्व फील करूँगी कि भाई कुछ मैं कैसे इस बारे में कह दूँ कि मैं कुछ किसी पार्टी का प्रचार कर रही हूँ या किसी कुछ कुछ कर रही हूँ, क्योंकि आपको पता है मैं कभी राजनीतिक बैनर पे दिखती नहीं और ना मैं कभी दिखूंगी। हाँ, अगर मुझे ऐसा लगा कि क्या सही है क्या गलत है तो मैं बिल्कुल फैसला करूँगी, डेफिनेटली करूँगी और उस पर गौर भी करूँगी। और एक बेटी होने के नाते उनको भी ऐसा लगता है कि इतना स्ट्रगल करके कोई लड़की आगे बढ़ी है तो उसका कुछ ना कुछ सम्मान होना चाहिए। इस नाते मुझे बुला रही है और मैं अगले हफ्ते बिल्कुल डेफिनेटली जाऊँगी।
हमने जो सुना है कि दिल्ली सरकार ने भी आपको बुलाया है, वहाँ ऐसा कुछ?
सब अभी देखो सब जगह से आ रहे हैं इन्विटेशन, मैं बिल्कुल जाऊँगी। आप दिल्ली क्यों, कहीं की भी सरकार ले लो, आप मुंबई में भी तो बुलाया था मेरे को, तो सब जगह से इनविटेशन है, हरियाणा में भी इनविटेशन है मेरे का, पंजाब में भी है, तो मैं जाऊंगी।
एक प्रिया जी, आपसे आखिरी क्वेश्चन है कि आप उन महिलाओं को क्या संदेश देना चाहती हैं जो आज भी घूंघट में हैं और वो काफ़ी कुछ करना चाहती हैं अपने देश के लिए, तो उन महिलाओं को आप कैसा संदेश देना चाहती हैं? क्योंकि आप खुद एक आठ साल की में शादी हुई थी, आप खुद घूंघट से निकल के और आज देश का नाम रोशन किया है, तो उन महिलाओं के लिए आप क्या संदेश देना चाहती हैं?
मैं महिलाओं से यही कहना चाहूँगी कि देखो, कोई भी प्लेटफॉर्म छोटा बड़ा नहीं होता और आप अपनी ज़िंदगी चूल्हे तक समेट के ना रखें, निकलें बाहर। प्रिया को इतनी रिस्पेक्ट मिली है, आपको उससे कहीं ज़्यादा मिलेगी। उसका रीज़न ये है सीधा सिंपल कि जब महिलाएं किसी चीज़ को करने पे गुजरती है ना तो उसको पूरा करके छोड़ती है। और जुनून ऐसा ऐसी चीज़ है, अगर आपका जुनून खो गया तो आप आगे नहीं बढ़ पाएगी। कोई भी चीज़ गलत नहीं होती, बस मानसिकताएं होती है वो उसको गलत साबित करने की क्षमता रखती है इंसान में। जो चीज़ आपको गलत साबित लगे, अंदर से फील आए कि यार ये गलत है, ये मैं पेरेंट्स को नहीं बता सकती, तो डेफिनेटली वो गलत है। और जो चीज़ आपको सही साबित है तो वो डिस्कस करो, एक बार नहीं दो बार डिस्कस करो, बिल्कुल आपके पेरेंट्स उसको समझेंगे और आपको आगे बढ़ने में मदद करेंगे। और मैं एक बार फिर कहती हूँ, आजकल की जो अभी चल रही है, जो बलात्कार हो रहे हैं या लड़कियां घर से भाग जाती हैं, फिर बोलती हैं कि हमारे माँ बाप जो कह रहे थे वो सही है, तो मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहूँगी, माँ बाप हमेशा सदैव सही होते हैं। और वो जो चकाचौंध है, अभी की जो डिजिटल दुनिया है उसमें बहुत ज़्यादा चकाचौंध है, और जितनी चकाचौंध होगी उतनी ही लाइफ हो, चाहे किसी का प्यार हो, चाहे किसी की रिस्पेक्ट हो, वो सब आर्टिफिशियल होती है। आप आर्टिफिशियल के चक्कर में ना फंसे, अपना सही और गलत का फैसला खुद चुने। माँ बाप सदैव आपके होते हैं, वो अपनी बेटी को कभी या बेटे को बाहर नहीं निकालते, और लास्ट में भी आपको माँ बाप ही याद आते हैं। तो सदैव माँ बाप का कहना माने और अपने सपने पूरे करें, अपने माँ बाप से बताएं और उनको बता के ही करें।
ये थी हमारी प्रिया सिंह जी से बात आज की खास बातचीत में। प्रिया जी, हम आपको बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहते हैं जो आपने इतना कीमती समय दिया हमारे को, हमारे चैनल्स की जनता के लिए आपने दिया इतना कीमती समय, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।